हेलो फ्रेंड्स आपके अपने चैनल वीडियो वलाइसी में मैं अमित कुमार सोनी स्वागत करता हूँ दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें यह छोटी सी शिकायत है कि आप लोग वीडियो देखते हैं बाहर हो जाते हैं लेकिन सबसक्राइब नहीं करते तो रिक्वेस्ट है कि कुर्पया चैनल को सबसक्राइब करें शेयर करें वीडियो को अधिक से अधिक और लाइक जरूर करें दोस्तों यदि आप लोग किसी भी सब्जेक्ट से सम्बंदित क्योंकि मैं सिक्षिक समाचार आप लोगों के सामने प्रस्तुत करता हूँ सिक्षभ विभाक से रिलेटेड हर विशय की बात में यहाँ पर करता हूँ तो दोस्तों यदि आप इससे सम्मंदित कुछ भी बात पूछना चाहते हैं तो कृपयाकर कमेंट शेक्षन में उसको लिख सकते हैं दोस्तों इस समय हम देख रहे हैं कि मद्यप्रदेश की जनता मद्यप्रदेश का हर सिक्षित युवा इस समय सरकार से परिशान है सरकार की तानाशाही प्रवित्ती और उसकी असम्मेदन शील नीतियों के कारण हर सिक्षित युवा इस समय एक बहुत ही आक्रोश से भरा हुआ है क्रोश से भरा हुआ है और रोश से भरा हुआ है दोस्तों बैसे तो हर केटेगरी के चाहे वो रेलवे की तयारी करने वाले हो चाहे वो सिक्षक भरती पात्र अभ्यरती हो चाहे वो फुलिस की तयारी करने वाले हो हर युबा वेकेंसी ना निकलने से पदों में बिर्दी ना होने से किसी भी प्रकार से नियुकती ना मिलने से निरास है काफी खिन है लेकिन दोस्तों लगवग 14-15 सालों से सबसे ज़्यादा निराशा जनक और देनी इस्तिती में यदि कोई रह रहा है तो वो है अतिती सिक्षक जी हाँ मैं बात करने वाला हूँ मद्द प्रदेश के उन सत्तर हजार अतिती सिक्षकों की गेस्ट टीचर की जो की इस सरकार की उलट फुलट का शिकार हुए हैं इस सरकार की ताना शाही का शिकार हुए हैं दोस्तों अब अतिती सिक्षकों ने ये संकल्प लिया है कि अब हम इस चुनाओं में उप चुनाओं में इस बीजेपी की वरतमान सरकार को निकाल फैकेंगे खटा देंगे और यदि हमें उप चुनाओं से पहले नियमेती करण नहीं किया गया 12 महीने का वेदर निश्चित नहीं किया गया पर्मानेंट नहीं किया जाता है और हमारी जो की वैलिड मांगे हैं वैलिड डिमांड है नहीं मांगी जाती तो निश्चित रूप से मामा जी आपकी हार इस बार निश्चित है दोस्तों आखिर ये इस्तिती क्यों उत्पन हुई और आखिर इस आक्रोश को कैसे प्रदर्शित किया जा रहा है मद्ध प्रदेश के हर गाउं में हर जिले में हर संभाग में आप लोगों को मैं एक छोटी सी जलक बता देता हूं उसके बाद में एक म इतिश्चित संस्था के द्वारा किया गया है कि पूरे मद्ध प्रदेश में मामा जी के किलाब शिवराज जी के किलाब इस बीजेपी की सरकार के किलाब किस प्रकार से क्रोध है और उस क्रोध को कैसे प्रकट किया गया है और निश्चित रूप से उस सरवे में क्या दोस्तों बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो में आखरी तक तो पहले देख लें कि आखिर इस आक्रोश को मद्रप्रदेश के अतीति सिक्षकों ने कैसे प्रियुक्त किया है चार सितंबर और सिक्षक दिवस पांस सितंबर के दिन काला दिवस मना करके जैल भरो अवियान मना करके तो पेशे आपके सामने वो वीडियो किलिप्स पूरर बहुर रहा है और हम तो नियमत ने जी रहा है और हमको नहदा मरभार कि आंव हो नियमत करके ना होगई है जाभी विजां सबास ना उतार 7 danach दोस्तों इतना ज़्यादा विरोध इतना ज़्यादा जन आक्रोश गली-गली महले में जिले में संभाग में इस शिवराज सरकार का किया जा रहा है उसकी नीतियों का किया जा रहा है इससे पूरे मद्ध परदेश में किवल एक ही लहर हमको दिखाई देती है कि इस बार जो है शिवराज सरकार आपकी सरकार दुवारा नहीं आ सकती 27 सीटों पर दूसरी पार्टी सत्ता में आएगी लेकिन बीजेपी नहीं अब दोस्तों इसी संदर्व में बीजेपी और कांग्रेस और अधर पार्टी में से कौन सी पार्टी इन 27 सीटों के चुनाओ के बाद में सत्ता पर आने वाली है इससे सम्मंदित एक प्रतिश्चित संस्ता के द्वारा सर्वे किया गया है तो वो सर्वे किया गया है बुंदेल खंड बगेल खंड और निमार मालवा के छेतर से जोकी पूरे मध्य प्रदेश को कवर करता है तो आईए दोस्तों हम उसकी बात कर लेते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप सब लोगों को दिखाई दे रहा है कि ये है हमारा मद्ध परदेश और जो जो जोलंत प्रशन पूछा गया जो कि सोशल मीडिया पर काफी वाइरल है वो प्रशन था कि क्या आप शिवरात सरकार के कारियों से पून तहा संतुष्ट है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मद्ध परदेश के अलग-लग रीजन्स की उसमें यहाँ पर बुंदेल खंड बगेल खंड की बात करेंगे तो सबसे पहले बुंदेल खंड यहाँ पर इस प्रशन के जवाब में लोगों ने 35% मातर ने कहा हाँ जबकि सबसे ज़्यादा परसेंटेज 58% ने कहा नहीं जबकि साथ लोगों ने इसके संबन्द में बात की है कि हम इसका कुछ नहीं कह सकते जैसा कि आप इसको ग्राफ के फार्म में भी देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर 58% में वो सिक्षित युबा वा अन्य जनता शामिल है दोस्तों सिक्षित युबाओं में जो सबसे ज़्यादा परसेंटेज हैं हम जानते हैं कि 70,000 70,000 अतीती सिक्षक हैं तो समझ सकते हैं कि अतीती सिक्षक इस समय इस चुनाव में कितने महत पून है उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं हम बगहलखंड की दोस्तों आप देख सकते हैं कि बगहलखंड की स्थिती में जो ग्राफिटीकल उसका व्यू है उसमें हम बात करेंगे कि 23% ने हां कहा है कि हम संतुष्ट हैं जबकि 7% ने कहा है कि हम कुछ भी नहीं कह सकते इसी के बाद में सबसे ज़्यादा परसेंटेज बगेलखंड में 70% रहा है जो की असंतुष्ट है सिवराज सरकार की नीतियों से तो हम देख सकते हैं दोस्तों के यहां भी 70% जो युवा है और जो बाकी की शेज जनता है वो दोनों मिला करके हैं और यहां पर भी अतिति सिक्षक बहुती महत्पुन भूमिका निभा सकते हैं दोस्तों इसके बाद सर्वे आता है निमाल मालवा अंचल का दोस्तों निमाल मालवा अंचल में आप देख सकते हैं कि यहां पर यदीम ग्राफ की बात करें तो 43% जो लोग है वो संतुष्ट है उन्होंने हां कहा है जबकि 8% लोग ने कहा है कि कुछ नहीं कह सकते यहां पर भी highest percentage ना कहने वालों का है वो है 49% जिसमें कि सिक्षित भूमी का निभाई है तो दोस्तों यह एक सर्वे था इसमें अब बिल्कुल क्लियर हो चुका है इसपच्ट हो चुका है कि यदि हम और हाल मद्यप्रदेश की बात करते हैं तो हमारे सामने जो आकड़े आते हैं कि सिवराज शरकार की कारेविदी से संतुष्ट नहीं होने वाले लोग हैं 58% पूरे मद्यप्रदेश में केवल 36% 36% हैं जो की संतुष्ट हैं और 6% हैं जो हम नहीं कह सकते तो वो भी इदर उदर हो सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अतिती सिक्षक एक सत्ता पलटने में कितनी महत्पून भूमी का निभा सकते हैं तो दो मिलते हैं अगले वीडियो में सब्सक्राइब जरूर करें शेर करें लाइक करें धन्यवाद